ओम हनुमते नमः। जय सालासर बालाजी भगवान की स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों घर का सबसे बड़ा दुश्मन दूर होगा। मित्रों, अगले 24 घंटे में आपका दिमाग सुन्न पड़ जाएगा। यह सच्चाई सुनकर मित्रों, आज इस वीडियो को अनदेखा बिल्कुल मत करना, क्योंकि यह घटना आपके हाथ पांव फुल देगी। तो मित्रों, चलिए सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय सालासर बालाजी महाराज अवश्य लिख दीजिएगा। तो चलिए मित्रों, वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि पत्थर सदैव हाथ तोड़े की अंतिम चोट से टूटता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि पहले की सभी चोटें बेकार गई हों। इसी तरह मित्रों, इसका ताल्लुक हमारे जीवन से भी है कि सफलता निरंतर प्रयासों का ही परिणाम है। जी हां मित्रों, जब तक आप निरंतर प्रयास पहले भी करते आए हैं और अभी भी करेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। इसलिए मित्रों, जीवन में हमेशा मेहनत करते रहिएगा, क्योंकि मेहनत का फल आज नहीं तो कल अवश्य मिलेगा। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, अब बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों, ध्यान से सुनिएगा कि भविष्य से संबंधित नकारात्मक विचार दूर करने की कोशिश करें और किसी मित्र के साथ अपनी भावनाओं को बांटने की कोशिश करें। जी हां मित्रों, उनकी मदद से आपको समस्याओं का हल जरूर प्राप्त होगा और परिवार के किसी व्यक्ति की सेहत से संबंधित चिंता आपको हो सकती है। मित्रों, जब तक आप अपनी भावनाओं को किसी के साथ बांटेंगे नहीं, तब तक आपको समस्याओं का हल प्राप्त भी नहीं होगा और मार्ग भी नहीं प्राप्त होगा। इसलिए मित्रों, खुद को घुटन महसूस न होने दें। यदि आपके जीवन में कोई समस्याएं हैं तो लगता है कि कोई अपना है तो आप अवश्य शेयर कीजिए। वहीं ध्यान रखिएगा कि अनेक अवसर प्राप्त होने के बाद भी उनका ठीक से इस्तेमाल आप नहीं कर पाएंगे और पार्टनर के द्वारा बोली गई बातों को समझने की कोशिश करें, क्योंकि पार्टनर आपको अच्छे से समझ रहा है और जब तक आप पार्टनर को ध्यान नहीं दे पाएंगे, पार्टनर की तरफ आप सही से बर्ताव नहीं कर पाएंगे। तो इस वजह से आपके रिश्ते डगमगा सकते हैं। साथ ही मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि मानसिक रूप से थकान महसूस होगी, लेकिन इस कारण किसी भी काम में बाधा नहीं आएगी। जो कार्य चल रहे हैं वह चलते रहेंगे और परिवार के लोगों के साथ रिश्तों में आपको उतार चढ़ाव नजर आएगा, लेकिन आप उनके पक्ष को समझने की कोशिश करेंगे और बड़ी खरीदारी से संबंधित दुविधा आपको महसूस हो सकती है। जी हां मित्रों, करियर से संबंधित जो प्रश्न मन में उठ रहे हैं उनका जवाब अनुभवी व्यक्ति से प्राप्त करने की कोशिश करनी होगी। अनुभवी व्यक्ति द्वारा ही आपको जीवन में आगे के नए मार्ग मिलेंगे।
और मित्रों, लव रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव महसूस होंगे, लेकिन स्थिति नकारात्मक नहीं है। जी हां, लेकिन आप सोच सोच कर उसे नकारात्मक बना सकते हैं। तो ज्यादा सोचे ना मित्रों, क्योंकि जब आप ज्यादा सोच विचार करेंगे तो इस वजह से परिस्थिति भी नकारात्मक बनेगी और आपके कार्य भी नहीं बनेंगे। मित्रों, मानसिक रूप से होने वाली तकलीफों को सुलझाने की जीद आपके लिए और तकलीफ बढ़ा सकती है, इसलिए ज्यादा जिद ना करें। साथ ही आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जो भी भावनाएं आपको महसूस हो रही हैं उन्हें पूरी तरह से समझने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि आप ऊपरी मन से इन भावनाओं को देखकर थोड़ा सा व्याकुल हो रहे हैं। और मित्रों, तभी परिस्थिति के साथ समझौता कर पाना आपके लिए संभव होगा, जब तक आप उन्हें समझने की कोशिश नहीं करेंगे। परिवार के लोगों के द्वारा डाले गए दबाव की वजह से कुछ निर्णय मर्जी के खिलाफ लेने पड़ सकते, तो वैवाहिक जीवन में भी आपके उतार चढ़ाव इस समय बन रहा है। मित्रों, इस बात का ध्यान रखिएगा कि सोच विचार करके किसी निर्णय तक आप पहुंच पाएंगे और उस पर टिके रहने की भी कोशिश आपको करनी होगी। भावनाओं को नियंत्रण में रखना अति आवश्यक है, क्योंकि मित्रों, भावनाओं में आकर ही आप अक्सर गलत फैसले ले बैठते हैं, तो कुछ लोगों के साथ बातचीत भी कम हो सकती है। लेकिन वक्त के साथ यह रिश्ता सुधरता हुआ नजर आएगा और इस रिश्ते के सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। वहीं करियर से संबंधित चिंता दूर होने की वजह से अपने काम को बड़े स्तर पर कर पाना आपके लिए संभव होगा और पार्टनर के साथ बातचीत कम होने से चिंताएं बनी रह सकती हैं। जी हां मित्रों, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा कि भौतिक सुखों की अपेक्षा बढ़ सकती है, जिसके लिए आप समता से अधिक पैसा खर्च करते हुए नजर आएंगे। लेकिन मित्रों, अपने कर्जों को मिटाने की कोशिश बढ़ानी होगी, वरना भविष्य में आर्थिक परिस्थिति जटिल बन सकती है। तो मित्रों, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जितनी अपनी समता है, अर्थात जितना चादर है, उतने ही पैर पसार लेगा, क्योंकि यदि आप ज्यादा खर्च करेंगे तो इस खर्च के चक्कर में मित्र आपको आर्थिक स्थिति से जूझना पड़ सकता है। काम से संबंधित कॉन्ट्रैक्ट को स्वीकार करने से पहले पेमेंट से संबंधित बातचीत को स्पष्ट रूप से करना होगा और रिलेशनशिप संबंधित निर्णय आपके आगे बढ़ने लगेंगे। वहीं आपको पेट में जलन महसूस हो सकती है, तो पेट में यदि आपको कुछ गड़बड़ी दिखे तो आप या तो आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करें या फिर तुरंत किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह लें और तनाव रहने से सेहत में बिगाड़ नजर आ सकता है, तो ज्यादा तनाव को अपने ऊपर हावी न होने दें। पूरा आराम करने पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी और नींद से संबंधित समस्या बढ़ती हुई नजर आ रही है और मन में उत्पन्न हो रही चिंता का हल ढूंढने में वक्त लगेगा।
मित्रों, अपनी इच्छा शक्ति को वश में करने की कोशिश करते रहे। आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। आपको मित्रों का भरपूर समर्थन मिलेगा। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों की साख व सम्मान में वृद्धि होगी। आप अपने कामों में निसंकोच आगे बढ़ेंगे। आध्यात्मिक कार्यों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। आप अपने साथियों का भरोसा आसानी से जीत पाएंगे। अधिकारियों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। आपकी धार्मिक कार्यों के प्रति आस्था बढ़ेगी। आर्थिक स्थिति को लेकर यदि आप परेशान चल रहे थे तो वह पहले से बेहतर रहे। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि पत्थर सदैव हाथ से तोड़ने की अंतिम चोट से टूटता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि पहले की सभी चोटें बेकार गई हों। इसी तरह मित्रों, इसका ताल्लुक हमारे जीवन से भी है कि सफलता निरंतर प्रयासों का ही परिणाम है। जी हां मित्रों, जब तक आप निरंतर प्रयास पहले भी करते आए हैं और अभी भी करेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। इसलिए मित्रों, जीवन में हमेशा मेहनत करते रहिएगा, क्योंकि मेहनत का फल आज नहीं तो कल अवश्य मिलेगा। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो भविष्य से संबंधित नकारात्मक विचार दूर करने की कोशिश करें और किसी मित्र के साथ अपनी भावनाओं को बांटने की कोशिश करें। जी हां मित्रों, उनकी मदद से आपको समस्याओं का हल जरूर प्राप्त होगा और परिवार के किसी व्यक्ति की सेहत से संबंधित चिंता आपको हो सकती है। मित्रों, जब तक आप अपनी भावनाओं को किसी के साथ बांटेंगे नहीं, तब तक आपको समस्याओं का हल प्राप्त भी नहीं होगा और मार्ग भी नहीं प्राप्त होगा। इसलिए मित्रों, खुद को घुटन महसूस न होने दे। यदि आपके जीवन में कोई समस्याएं हैं तो लगता है कि कोई अपना है तो आप अवश्य शेयर कीजिए। वहीं ध्यान रखिएगा कि अनेक अवसर प्राप्त होने के बाद भी उनका ठीक से इस्तेमाल आप नहीं कर पाएंगे और पार्टनर के द्वारा बोली गई बातों को समझने की कोशिश करें, क्योंकि पार्टनर आपको अच्छे से समझ रहा है और जब तक आप पार्टनर को ध्यान नहीं दे पाएंगे, पार्टनर की तरफ आप सही से बर्ताव नहीं कर पाएंगे, तो इस वजह से आपके रिश्ते डगमगा सकते हैं। साथ ही मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि मानसिक रूप से थकान महसूस होगी, लेकिन इस कारण किसी भी काम में बाधा नहीं आएगी। जो कार्य चल रहे हैं वह चलते रहेंगे और परिवार के लोगों के साथ रिश्तों में आपको उतार चढ़ाव नजर आएगा, लेकिन आप उनके पक्ष को समझने की कोशिश करेंगे और बढ़ती ही खरीदारी से संबंधित दुविधा आपको महसूस हो सकती है। जी हां मित्रों, करियर से संबंधित जो प्रश्न मन में उठ रहे हैं उनका जवाब अनुभवी व्यक्ति से प्राप्त करने की कोशिश करनी होगी। अनुभवी व्यक्ति द्वारा ही आपको जीवन में आगे के नए मार्ग मिलेंगे। और मित्रों, लव रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव महसूस होंगे, लेकिन स्थिति नकारात्मक नहीं है। जी हां, लेकिन आप सोच सोच कर उसे नकारात्मक बना सकते हैं।
तो ज्यादा सोचे ना मित्रों, क्योंकि जब आप ज्यादा सोच विचार करेंगे तो इस वजह से परिस्थिति भी नकारात्मक बनेगी और आपके कार्य भी नहीं बनेंगे। मित्रों, मानसिक रूप से होने वाली तकलीफों को सुलझाने की जिद आपके लिए और तकलीफ बढ़ा सकती है, इसलिए ज्यादा जिद ना करें। साथ ही आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जो भी भावनाएं आपको महसूस हो रही हैं उन्हें पूरी तरह से समझने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि आप ऊपरी मन से इन भावनाओं को देखकर थोड़ा सा व्याकुल हो रहे हैं। और मित्रों, तभी परिस्थिति के साथ समझौता कर पाना आपके लिए संभव होगा जब तक आप उन्हें समझने की कोशिश नहीं करेंगे। परिवार के लोगों के द्वारा डाले गए दबाव की वजह से कुछ निर्णय मर्जी के खिलाफ लेने पर डी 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 एच सकते, तो वैवाहिक जीवन में भी आपके उतार चढ़ाव इस समय बन रहा है। मित्रों, इस बात का ध्यान रखिएगा कि सोच विचार करके किसी निर्णय तक आप पहुंच पाएंगे और उस पर टिके रहने की भी कोशिश आपको करनी होगी। भावनाओं को नियंत्रण में रखना अति आवश्यक है, क्योंकि मित्रों, भावनाओं में आकर ही आप अक्सर गलत फैसले ले बैठते हैं, तो कुछ लोगों के साथ बातचीत भी कम हो सकती है, लेकिन वक्त के साथ यह रिश्ता सुधरता हुआ नजर आएगा और इस रिश्ते के सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। वहीं करियर से संबंधित चिंता दूर होने की वजह से अपने काम को बड़े स्तर पर कर पाना आपके लिए संभव होगा और पार्टनर के साथ बातचीत कम होने से चिंताएं बनी रह सकती हैं। जी हां मित्रों, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा कि भौतिक सुखों की अपेक्षा बढ़ सकती है, जिसके लिए आप क्षमता से अधिक पैसा खर्च करते हुए नजर आएंगे। लेकिन मित्रों, अपने कर्जों को मिटाने की कोशिश बढ़ानी होगी, वरना भविष्य में आर्थिक परिस्थिति जटिल बन सकती है। तो मित्रों, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जितनी अपनी क्षमता है, अर्थात जितना चादर है, उतने ही पैर पसार लेगा, क्योंकि यदि आप ज्यादा खर्च करेंगे तो इस खर्च के चक्कर में मित्र आपको आर्थिक स्थिति से जूझना पड़ सकता है। काम से संबंधित कॉन्ट्रैक्ट को स्वीकार करने से पहले पेमेंट से संबंधित बातचीत को स्पष्ट रूप से करना होगा और रिलेशनशिप संबंधित निर्णय आपके आगे बढ़ने लगेंगे। वहीं आपको पेट में जलन महसूस हो सकती है, तो पेट में यदि आपको कुछ गड़बड़ी दिखी तो आप या तो आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करें या फिर तुरंत किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह लें, और तनाव रहने से सेहत में बिगाड़ नजर आ सकता है, तो ज्यादा तनाव को अपने ऊपर हावी न होने दें। पूरा आराम करने पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी और नींद से संबंधित समस्या बढ़ती हुई नजर आ रही है और मन में उत्पन्न हो रही चिंता का हल ढूंढने में वक्त लगेगा। मित्रों, अपनी इच्छा शक्ति को बनाए रखें। जी हां मित्रों, कहते हैं कि शांतिप्रिय लोग आनंदमय जीवन व्यतीत करते हैं, उन पर हार या जीत का कोई प्रभाव नहीं पड़ ढाता, उन्हें लोग कुछ भी कहें उन्हें तनिक असर भी नहीं पड़ ढाता। इसलिए अपने जीवन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि जितना शांतिपूर्ण तरीके से आप जीवन व्यतीत करेंगे, जीवन उतना ही बेहतरीन बनेगा। तो गुरु जी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए अब बात करते हैं कि आने वाले 24 घंटों की लीला कैसी रहेगी।
मित्रों, आपको सबसे पहले तो यही ध्यान रखना है कि साल की शुरुआत लड़ाई झगड़ों के साथ बिल्कुल भी ना करें। बेकार के विवादों से अपने आप को जितना ज्यादा हो सके आज के दिन दूर ही रखना है। आप देखेंगे मित्रों कि व्यस्ततम दिनचर्या के बावजूद भी आप की सेहत बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन इसे हमेशा के लिए सच मानने की गलती ना करें। अपनी जिंदगी और अपनी सेहत दोनों का सम्मान करना है। समय पर खाना है, समय पर पीना ही, समय पर सोना है, क्योंकि व्यस्ततम दिनचर्या के बावजूद भी अगर सेहत अच्छी बनी हुई है तो उसका सम्मान करें। मित्रों, आप देखेंगे कि आर्थिक रूप से आज आप काफी मजबूत नजर आएंगे। पैसा आपके पास पर्याप्त मात्रा में होगा जितनी आपको जरूरत है। ग्रह नक्षत्रों की चाल से आपके लिए धन कमाने के कई मौके बनेंगे, बस आपको चारों तरफ नजरें जमा कर रखनी है। मित्रों, बता देते हैं कि सबको अपनी महफिल में दावत दें, क्योंकि आपके पास अतिरिक्त ऊर्जा है जो आपको किसी पार्टी या कार्यक्रम का आयोजन करने के लिए प्रेरित करेगी। आपके प्रिय का मूड थोड़ा सा ठीक नहीं है, इसलिए सोच समझकर कोई भी काम करें और नई परियोजनाओं और काम को असली जामा पहनाने के लिए बहुत बेहतरीन समय चल रहा है। मित्रों, बता देते हैं कि इस राशि के जातक लोगों से मिलने में ज्यादा अकेले वक्त बिताना पसंद करेंगे, लेकिन अगर आप अकेले वक्त बिताना पसंद कर रहे हैं तो अपने विचार थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। मित्रों, आपका खाली समय घर की सफाई में भेज सकता है और जीवन साथी की वजह से आपकी कोई योजना या कार्य गड़बड़ हो सकता है, लेकिन धैर्य बनाए रखें। एक समय के बाद वह कार्य सुचारू रूप से संपन्न हो जाएगा। प्रेमी प्रेमिका से मिलने जाने से पहले मिश्री खाकर वह पानी पीकर निकलें, इससे प्रेम संबंधों में बढ़ोतरी होगी। मित्रों, एक सलाह भी आपको दी जा रही है कि अपनी सेहत के बारे में ज्यादा चिंता न करें, क्योंकि चिंता करने से आपकी सेहत ठीक नहीं होगी, आपकी सेहत ठीक होगी ख्याल रखने से, खुद का ध्यान रखने से, खुद के लिए आराम का वक्त निकालने से। साथ ही निश्चिंतता बीमारी की सबसे बड़ी दवा है, क्योंकि आप जितना ज्यादा मित्रों चिंता करेंगे आप उतना ही ज्यादा बीमार रहेंगे और जितनी चिंता यानी कि निश्चित हो जाएंगे। तो मित्रों, यही सबसे बड़ी दवा है हर बीमारी की। आपका सही रवैया गलत रवैये को हराने में कामयाब रहेगा। बस आपको ध्यान रखना है कि लोगों से बारीकी से मिलें, उनकी नीयत को समझें। मित्रों, आप बिल्कुल सही है अपनी जगह, बस कुछ लोग आपके जीवन में आएंगे जो आपको मित्रों नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। मित्रों, आकस्मिक मुनाफे या सट्टेबाजी के जरिए हालात थोड़े से सुदृढ़ होंगे, क्योंकि किस्मत आपका अचानक साथ देने लगेगी। दो नंबर के कामों में कोशिश करें कि कोई आपकी बातों या काम से आहत ना हो, खास करके मित्र आपके अपने प्रिय जो सबसे क्लोज है, सबसे करीब है, वह बिल्कुल नाराज ना हो। मित्रों, अपने दोस्त से बहुत लंबे समय के बाद मिलने का ख्याल आपके दिल की धड़कन को बढ़ा सकता है, लेकिन सबसे पहले आपको पारिवारिक जरूरतों को समझना होगा। परिवार की जरूरतें क्या हैं और उन्हें पूरा करने की कोशिश जरूर करें। प्यार का इजहार करने के लिए आज का दिन शानदार है। आप चाहें तो इसके लिए अपनी गायन कला का सहारा ले सकते हैं। आज आप अपने दिल और दिमाग दोनों को संभाल कर रखें, क्योंकि आज आपकी लव स्टोरी पूरी होने वाली है। अपनी योग्यता और काम करने की ताकत पर भरोसा रखें और आपको परेशानियों का सॉल्यूशन मिलेगा। रुका हुआ पैसा मिलने से आर्थिक स्थिति बेहतर हो जाएगी। मित्रों, जो कि रुके हुए पैसा प्राप्त करने का आपका काफी समय से जो मन बना हुआ था, वह मन अब पूरा होगा। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि निजी कामों में व्यवस्था के कारण संबंधों को नजरअंदाज न करें और गैर जरूरी यात्रा और खर्चे पर रोक लगाना बहुत ही ज्यादा जरूरी होगा। किसी नापसंद इंसान के घर आने से घर का वातावरण नकारात्मक हो सकता है, तो सकारात्मक बनाकर रखना आप भली भांति जानते हैं। वहीं निजी व्यवस्था के चलते कार्यस्थल पर आप समय नहीं दे पाएंगे और कर्मचारियों की गतिविधियों को बिल्कुल भी नजरअंदाज न करें और नौकरी पेशा लोगों को घर पर भी ऑफिस का काम करना पड़ सकता है। मित्रों, घर परिवार को प्राथमिकता देने से घर का वातावरण मधुर रहेगा और घर में कोई धार्मिक आयोजन भी हो सकता है जो घर में खुशहाली, सुख, शांति और समृद्धि लेकर आएगा। साथ ही अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आपके द्वारा किए गए प्रयत्न सफल हो सकते हैं। फिर भी नकारात्मक विचार की वजह से जीवन में थोड़ी सी निराशा हो सकती है। लोगों की समस्याओं को सुलझाने के लिए अपने क्षमता के अनुसार प्रयत्न करें और किसी की पैसों से संबंधित मदद करते समय थोड़ा सा सतर्क रहें। मित्रों, इस समय में शुरुआत जो है वह थोड़ी कमजोर रहेगी, क्योंकि आपके अंदर थोड़ी सुस्ती रहेगी, जिसके कारण आप अपने कार्यों की ओर सक्रिय नहीं रहेंगी। लेकिन इन व्यापार की किसी डील के फाइनल होने के बाद आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार होगा, जिसके कारण आप अपने कामों की ओर भी सक्रिय रहेंगे और जो लोग साझेदारी में किसी व्यवसाय को करते हैं तो उनको लाभ हो सकता है। मित्रों, लेकिन आप अपने जीवन साथी के लिए को उपहार लाने की योजना भी बना सकते हैं और आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने भाई बहनों के साथ मिलकर संतान के विवाह में आ रही समस्या का समाधान खोजना होगा, नहीं तो बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इससे मेन ध्यान रखिएगा मित्रों कि अगर समय रहते आपने शुक्र की समस्या का समाधान खोज लिया तो यह आपके लिए ही बढ़िया रहेगा। साथ ही नौकरी कर रहे जातकों को अपने आसपास रह रहे ऐसे लोगों से सावधान रहना जो मोह के आगे तो आपकी तारीफ करते हैं, लेकिन पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं।
क्योंकि वह आपकी पीठ में छुरा घोंपने का काम करेंगे और वह आपकी अधिकारियों से आपकी चुगली भी लगा सकती हैं और आपका प्रमोशन भी रुकवा सकते हैं। तो ऐसे में मित्रों, आपको यही हिदायत दी जाती है कि आपको अपने चारों ओर अपने आसपास के लोगों पर पैनी नजर रखनी होगी और ऐसे लोगों से दूरी बनाकर भी रखना होगा और सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को किसी की भी बातों कानों सुनी बातों पर भरोसा नहीं करना है। विद्रोह जब तक आप किसी को देख ना लें, जी हां, ध्यान से सुनिएगा कि आपको किसी की विवादों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना है। यदि वह बातें आपके आंखों के सामने हो रही हो तो ठीक है, और आप विवाद हो सकता है जिनके कारण आप परेशान रहेंगे और आपका व्यवहार में भी कुछ बदला बदला लगेगा। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि छोटे व्यापारियों को व्यापार में कुछ सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे और उनके कुछ शत्रु भी उनके मित्र बनते नजर आएंगे, जिसे देखकर उन्हें हैरानी होगी। लेकिन उन्हें उन पर भरोसा करने से पहले उन पर कड़ी नजर रखनी होगी, तो कहीं वह उनका भरोसा ना तोड़ दें। इससे मैं ध्यान रखिएगा मित्रों कि कुछ शत्रु जो है वह आपसे मिल जाएंगी, लेकिन आपको उनके पहचानने में गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अपने कठिन विषयों को समझने में विद्यार्थियों को आसानी होगी, जिसके कारण शिक्षा में आ रही समस्याएं भी समाप्त होंगी और नवविवाहित जांच को कि जीवन में किसी नए मेहमान की दस्तक हो सकती है, जिसके कारण वह प्रसन्न रहेंगे और आप अपने व्यवसाय की कुछ योजनाओं को बनाने विधि समय व्यतीत करेंगी। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि प्रेम जीवन जी रहे आपके लिए यह समय जो है प्रसन्नता दायक रहने वाला ही, क्योंकि वह अपने साथी के बारे में अपने परिवार के सदस्यों से बातचीत कर सकते हैं, जिसके कारण उनके विवाह की बात भी आगे बढ़ सकती है। और जो लोग लंबे समय से किसी वाहन की खरीदारी के लिए कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं खरीद पा रहे थे, तो उनका वह सपना भी पूरा होने वाला है। अर्थात मित्रों, आप काफी लंबे समय से इसकी योजना भी बना रही थी और आपके मन में विचार भी आ रही थी, तो आपका सपना भी पूरा होगा और विद्यार्थियों को भी शिक्षा में मन मुताबिक परिणाम मिलने के कारण उनकी परीक्षा का एवं उनकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा। मित्रों, आप अपनी संतान की समस्याओं को सुनने में कुछ समय व्यतीत करेंगे और उनका समाधान भी खोजने में सफल रहेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि किसी से भी धन का लेन देन करने से पहले सावधानी बरतनी होगी, नहीं तो बाद में आपको केवल पछतावा ही मिलेगा और पछताना पड़ता आ जाए। और ध्यान रखिएगा कि आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि का समय रहेगा, जिसके धर्म आप किसी से भी नहीं डालेंगे और सभी से बातें शेयर करेंगे और अपनी बात सभी के सामने रखेंगे। व्यापार कर रहे लोगों को भी मन मुताबिक लाभ मिलेगा, जिसके कारण वह प्रसन्न रहेंगे। लेकिन उन्हें अपने किसी मित्र के स्वास्थ्य में गिरावट के कारण थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो ऐसे भी विद्रोह ध्यान रखिए। जा कितने मित्र की सहायता करते समय आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि मित्र का रिश्ता बहुत बड़ा होता है। आप छोटी दूर की यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए लाभदायक रहेगी, और आपका अपने माता दी से यह कोई वाद विवाद उत्पन्न पर तो आपको सिंपली वाणी की मधुरता को बनाए रखना होगा, नहीं तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बाबा महाकाल के चरणों में नमन करने के लिए जय श्री महाकाल अवश्य ही लिखें।